दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वर्क डिस्कस करेंगे जिसका नाम है अवेकनिंग। पहले मैं आपको इसकी कहानी समझाऊंगा, फिर इसके बाद में थीम्स डिस्कस करूंगा। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में। दोस्तों, कहानी की शुरुआत ग्रैंड आइल नाम की एक जगह से होती है। न्यूयॉर्क के पास में एक खूबसूरत वैकेशन हाउस है ऑरलियंस नाम की जगह पर। तो वहाँ पर एडना नाम की एक लेडी अपने पति और दो बच्चों के साथ में छुट्टियाँ मनाने जाती है। इसके पति का नाम है लियोन्स, जो अक्सर काम के सिलसिले में घर से बाहर रहता है। इसलिए एडला अपना ज़्यादातर टाइम एडल नाम की एक खूबसूरत प्रेग्नेंट लड़की और रॉबर्ट नाम के एक अट्रैक्टिव लड़के के साथ में गुजारती है। शुरू से ही हमारे रीडर जो इस कहानी को पढ़ रहा है उसको लगने लगता है कि लेडी अपनी फैमिली लाइफ से कुछ खास खुश नहीं है, मतलब सब कुछ नॉर्मल नहीं है इस फैमिली में, कुछ प्रॉब्लम है। एडला देखो अपने बच्चों से, बच्चों की केयर करते करते थक चुकी है और अपने हस्बैंड से परेशान है, डिससेटिस्फाइड लाइफ जी रही है। अब ऐसा बिल्कुल नहीं है कि इसका हस्बैंड इसको गिफ्ट्स लाकर नहीं देता, लग्जूरियस से लग्जूरियस गिफ्ट्स लाकर देता है, लेकिन बेवकूफ़ बेवकूफ़ भी है, बदतमीज़ भी है, लापरवाह भी है, इसलिए एडला को कुछ खास पसंद नहीं है ये आदमी। जब इसका हस्बैंड काम के सिलसिले में चला गया, इसको इसी वैकेशन हाउस में छुट्टियां मनाने के लिए छोड़ गया, तो ये एक यंग मैन रॉबर्ट से मिली। जैसा मैंने आपको पहले बताया कि रॉबर्ट के साथ में इसकी दोस्ती पनपने लगी और ये लगभग रोज़ एक दूसरे के साथ में क्वालिटी टाइम गुजारने लगे। समंदर किनारे घूमते थे, जोक सुनाते थे एक दूसरे को, एक दूसरे से बड़ी गहरी बातें करते थे। देखो दोस्तों, एडना ने ना सारी ज़िंदगी अपने पति की जी हुजूरी करते काट देती, इसलिए इसको इसकी दोस्ती बहुत गहरी लग रही थी। अब एक रात मैड मसौले रीस नाम की एक पियानिस्ट अपना पियानो बजा रही थी। उस म्यूज़िक ने एडना की आंखों में आंसू ला दिए। ये पियानिस्ट जो है बहुत तेज़ आवाज़ की अनमैरिड औरत है, जिसे ज़्यादातर लोग पसंद नहीं करते, लेकिन इसके म्यूज़िक ने एडना की आंखों में आंसू ला दिए। एक बात मैं आपको बता दूं, एडना को समंदर से डर लगता है। आखिर उसी रात इसने अपने डर पर काबू पाया और समंदर में तैरने चली गई। ऐसा कह सकते हैं कि उस रात इसकी अवेकनिंग हुई, ये जाग गई। इसने सोचना शुरू किया कि ये कैसी ज़िंदगी जी रही थी। अब दोस्तों, रॉबर्ट के साथ इसकी दोस्ती रोमांटिकली चार्ज हो गई, लेकिन रॉबर्ट को कुछ सही नहीं लगता था कि एक मैरिड वुमन के साथ में ये रिलेशन बना रहा था, इसलिए इसने ग्रैंड आइल को छोड़कर मैक्सिको चला गया ताकि ये इससे दूर हो जाए। यहाँ एडना इसकी दोस्ती के लिए तरसती रही, इसके साथ के लिए तरसती रही। अब सितंबर में इसका हस्बैंड न्यू ऑरलियंस आ गया, लौटा वापस। एडना ने इस वक्त अपने पति और बच्चों से दूरी बना ली, नेगलेक्ट करना शुरू कर दिया ताकि वो अपना समय पेंटिंग, रीडिंग और दोस्तों के साथ गुजार सके। जो इसकी नई नई अवेकनिंग हुई थी उसको एंजॉय कर सके। और इसकी दोस्ती एडल से भी टूट गई, वो एडल जो प्रेग्नेंट थी लेकिन प्रैक्टिकल थी इसके हस्बैंड की तरह।
अक्सर वो उस पियानिस्ट से मिलती थी जो अनमेरिड थी, जिसकी आवाज़ तेज़ थी, जिसको ज़्यादातर लोग पसंद नहीं करते थे, पियानिस्ट उससे मिलती थी। वो एडना को काफ़ी सही सलाह देती थी दोस्तों, क्योंकि उससे इसके काफ़ी थॉट्स मिलते थे। वो एडना को रॉबर्ट के लेटर्स भी दिखाती थी कि रॉबर्ट तुमसे बहुत प्यार करता था। एडना के लिए प्यार था। वो पियानो बजाती है। एडना के हस्बैंड को कुछ ठीक नहीं लग रहा था, इसलिए उसने फैमिली डॉक्टर से सलाह ली। डॉक्टर इसके हस्बैंड को सलाह देता है, थोड़ा इंतज़ार करो। अब एडना को सेक्सुअल डिज़ायर्स होने लगे। वो एरबिन नाम की एक फैशनेबल यंग मैन के साथ में इन्वॉल्व हो गई, लेकिन उस आदमी से ये प्यार नहीं करती थी, कुछ टाइम के लिए इन्वॉल्व हो गई, इसलिए उसके साथ में रोमांटिकली ये रह नहीं सकी। अब इसके बाद क्या होता है, एडना का हस्बैंड जो है वो फिर से एक लंबी बिजनेस ट्रिप पर चला जाता है और इसके बच्चे चले जाते हैं दादी के यहाँ, और एडना हो जाती है फ्री। इसको नई नई आज़ादी मिली थी जो अभी से पहले कभी नहीं मिली थी। ये चली गई अपने पति का घर छोड़कर एक छोटे से घर में रहने के लिए। वहाँ ये अपनी पेंटिंग्स बेचकर फाइनेंशियली आज़ाद होना चाहती थी। एक छोटी सी पार्टी भी देती लेकिन खुश नहीं थी। इसको लग रहा था कुछ मिसिंग है। एक दिन वो पियानिस्ट से इसको पता चला कि रॉबर्ट वापस आ गया है। कुछ दिनों बाद में ये उस पियानिस्ट के अपार्टमेंट में मिली। रॉबर्ट पहले तो एडना से दूर दूर सा रहता है, उससे फॉर्मल होकर बात करता है, फिर थोड़ा जोर देकर एडना उसे अपने नए घर में डिनर के लिए मना लेती है। थोड़े टाइम बाद खुलकर ये प्यार की बातें करने लगते हैं। आखिर बहुत कंट्रोल करने के बाद रॉबर्ट से भी रहा नहीं गया, उसने कबूल कर लिया कि वो एडना से वाकई में प्यार करता था। कहने का मतलब करने लगा है, करता है अभी भी। ये दोनों बात कर ही रहे थे कि वो एडल जो लड़की थी उसकी डिलीवरी का टाइम हो गया, डिस्टर्बेंस हो गई और घर लौटते वक्त डॉक्टर मैडलेट मैंडलेट के साथ में एडना ने खुलकर बात की, उसे साफ साफ कह दिया कि मुझे किसी से प्यार हो गया है। अब ये जब घर पर आती है तो देखती है रॉबर्ट ने एक नोट छोड़ दिया है। रॉबर्ट वहाँ पर मौजूद नहीं था, वो चला गया था। उसने जाते हुए एक नोट छोड़ा, उसमें लिखा हुआ था कि वो उससे शादी नहीं कर सकता। कुछ टाइम गुजरता है, एडना फिर से ग्रैंड आइल जाती है, समंदर के किनारे पर चली जाती है और उसके दिल और दिमाग में सिर्फ निराशा थी, उसे बस आज़ादी चाहिए थी, अपनी आज़ादी। वो समंदर में तैरना शुरू करती है, बचपन की सारी यादें उसके दिमाग में झिलमिलाती है जब वो समंदर में तैर रही थी, और कहानी के आखिर में वो पूरे तरह से आज़ाद महसूस करती है और डूब के मर जाती है। मरती है या नहीं, लेकिन वो दोस्तों डूब जाती है, ऐसा कहा गया इस कहानी के अंदर। ये उस वक्त के समाज की पिक्चर रखती है हमारे सामने। न्यू ऑरलियंस नाइनटीन सेंचुरी में कैसा था, वहाँ पर इंसान के लिए सोशल रूल्स किस तरह के थे, एक दायरे में बांध कर रखा जाता था इंसान को, मतलब विक्टोरियन आइडियल्स के हिसाब से दोस्तों। वैसे तो हर सोसाइटी अपने हिसाब से नियम बनाती है, लेकिन अवेकनिंग जिस वक्त की कहानी है ना, उस वक्त ये रूल और नियम बहुत हार्ड थे, बहुत कड़े थे दोस्तों। शुरू में तो एडना को भी अपनी सोसाइटी के हिसाब से जैसे बड़ा किया गया था, उसको लगने लगा था कि इन्हीं रूल्स के हिसाब से जीना मरना चाहिए मुझे, लेकिन बाद में उसे एहसास होने लगा कि ये गलत है। उसने अपनी शादी के बाद से अपनी बहुत सारी इच्छाएं दबाई थी दोस्तों।
उसे लगने लगा था जैसे वो एक लंबी नींद में चली गई थी और फिर बाद में जब उसे जीना सिखाया गया तो ऐसा लगा जैसे उसकी अवेकनिंग हो गई है। उसने फैसला कर लिया कि अब वैसे बिल्कुल नहीं जीऊँगी, दिल खोल कर जीऊँगी जैसे मुझे जीना है। लेकिन जिन लोगों ने उसे ये रास्ता दिखाया, वो लोग खुद पीछे हटने लगे। इस कहानी में एडना और एडना का हस्बैंड दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू अलग हैं। एडना जो है वो रोमांटिक है, उसका हस्बैंड प्रैक्टिकल है। वो पियानिस्ट भी एडना की तरह रोमांटिक है, जबकि वो जो लड़की जिससे इसकी दोस्ती टूट गई वो भी प्रैक्टिकल थी। प्रैक्टिकल होने की वजह से उससे दोस्ती टूट गई। तो ये रोमांटिक और प्रैक्टिकल होने के बीच में एक बैटल चलता रहता है। एडना ने अपनी शादी के बाद एक लंबे टाइम तक परिवार की जिम्मेदारियों के बीच में प्रैक्टिकल होने की कोशिश की थी, लेकिन जब वो जागी तो खुद को रोमांटिक पाया। इस तरह से ये एक कहानी है दोस्तों अवेकनिंग। आप समझ गए होंगे कि इसका टाइटल अवेकनिंग क्यों दिया गया। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए कुछ हेल्पफुल रहेगी। आज की इस वीडियो में इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर लिया तो मैं उम्मीद करता हूँ इस कहानी का मेन आइडिया आपको समझ में आया होगा। चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।